Hello everyone, welcome to Brahmi academy. आपने एक कहावत जरूर सुनी होगी इंग्लिश में, there is no one size fit all solution, मतलब एक सॉल्यूशन सबके लिए अप्लाई नहीं किया जा सकता। सेम ऐसे ही जब हम 2025 की स्ट्रैटेजी की बात करते हैं तो एक स्ट्रैटेजी हर एक बच्चे के लिए अप्लाई नहीं हो सकती है। तो आज हम थोड़ा रियलिस्टिक बात करेंगे, हवा हवाई वाली बातें नहीं करेंगे, ना ही मैं बहुत ज्यादा आपको मोटिवेशन वाली बातें बताऊंगी। हम सीधे-सीधे फोकस करेंगे कि रियल में आपको 2025 क्लियर करने के लिए, MPPSC 2025 क्लियर करने के लिए किन-किन चीजों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिल्कुल रियल चीजें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं हमेशा की तरह डिवाइड करती हूँ स्टूडेंट को तीन भागों में जो तैयारी करने आए हुए हैं। एक तो ऐसे हैं जो फ्रेशर अभी-अभी आए हैं, अभी-अभी उन्होंने तैयारी शुरू की है, बिल्कुल डिसाइड किया है अभी कि अब हम स्टार्ट करेंगे प्रिपरेशन MPPSC की। एक ऐसे लोग होते हैं जो मिडिल में होते हैं, उनको एक दो सालों का एक्सपीरियंस होता है लेकिन प्रीलिम्स नहीं निकला होता अभी। एक ऐसा टाइप आपको मिलेगा जिसके पास एक्सपीरियंस है दो तीन सालों का, जो मेंस भी लिख चुका है, जिसे पता है कि प्रीलिम्स से ज्यादा मेंस इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक बार प्रीलिम्स निकल गया तो मेंस जो है वो छह दिन होता है, बहुत ज्यादा प्रेशर, बहुत ज्यादा सिलेबस, हाँ, सिलेबस ही कवर नहीं हो पाता। फिर जब हम पेपर लिखने जाते हैं तो पेपर पूरा ही नहीं कर पाते क्योंकि बहुत सारी चीजें आ ही नहीं रही होती। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस वाला भी एक पर्सन है, आप देख ही रहे हैं थोड़ा दाढ़ी वाढ़ी बढ़ गई है पढ़ते पढ़ते। तो तीन टाइप के यहाँ बच्चे हैं। शुरू में मैंने आपको एक कहावत बताई कि हमारा एक सॉल्यूशन, हमारी एक स्ट्रैटेजी, हमारी एक रणनीति तीनों पे अप्लाई नहीं हो सकती। तीनों को अपनी अलग-अलग रणनीति बनानी पड़ेगी। ये जो आपका मिडिल वाला है इसको हम फ्रेशर में ही लेकर चलेंगे। तो जो दो भागों में डिवाइड रहेगा, एक रहेगा एक्सपीरियंस वाले स्टूडेंट और एक रहेंगे फ्रेशर वाले जो अभी तैयारी शुरू कर रहे हैं। क्योंकि ये अभी मिडिल वाले जो हैं ये अभी ऐसे हैं जिनको थोड़ा सा नॉलेज है और वो सब नॉलेज इकट्ठा करने में लगे हुए हैं, लेकिन सही राह में अभी भी नहीं है, अभी भी भटक रहे हैं, अभी भी चांसेस है कि एक दो साल उनके बर्बाद हो जाए। तो हम यहाँ दो भागों में डिवाइड करके रखेंगे स्टूडेंट को, एक फ्रेशर जो अभी प्रिपरेशन करने की सोच रहा है या एक साल से कर रहा है, ठीक है। एक आपका एक्सपीरियंस स्टूडेंट जो मेंस लिख चुका है एटलीस्ट एक बार, ठीक है। दोनों के लिए हम देखेंगे स्ट्रेटजी अलग-अलग जो कि उसके हिसाब से सूट करेगी उसको। यहाँ पे हमने स्ट्रैटेजी जो आपकी, मतलब यहाँ आप बहुत सारी स्ट्रैटेजी देखेंगे, उनमें से जो एक मेन स्ट्रैटेजी होती है वो होता है स्वॉट एनालिसिस। ये क्या होता है? ये आप अपने पेपर फोर में जो उद्यमिता वाला है एंटरप्रेन्योरशिप, वहां पे भी पढ़ेंगे। ये होता क्या है स्वॉट एनालिसिस? स्वॉट एनालिसिस का फुल फॉर्म है, ये जो आपका एस डब्ल्यू ओ टी है, एस फॉर हो गया स्ट्रेंथ, डब्ल्यू फॉर हो गया वीकनेस, ओ फॉर हो गया अपॉर्चुनिटीज एंड टी फॉर हो गया थ्रेट्स। इसका क्या मतलब है?
जो आपके फ्रेशर बच्चे हैं, जो आपके नए बच्चे हैं, याद रखिएगा फ्रेशर की बात करें यहाँ पे या फिर नए बच्चों की बात करें, उनके हिसाब से देखें तो उनकी स्ट्रेंथ ये है कि उन्हें बेसिक से बिल्कुल पढ़ना है, उनके अंदर मोटिवेशन है क्योंकि अभी अभी बिल्कुल तैयारी शुरू की है, आठ दस घंटे वो आराम से पढ़ ले जाते हैं। अच्छा, ये चीज जो है वो उनकी वीकनेस भी है, क्योंकि उन्होंने अभी तैयारी शुरू की है तो वो थोड़ा सा ढिलाई भी कर सकते हैं, क्योंकि उनका यह है कि बीच में एक दिन गैप ले लिया, एक दिन दोस्तों के साथ घूमने चले गए, एक दिन पिकनिक का माहौल बन गया कोचिंग में सब बच्चों के साथ, तो ये थोड़ा वीकनेस भी उनकी है कि वो भटक भी सकते हैं। और ये एक उनका स्ट्रेंथ भी है क्योंकि उनको सारी चीजें पढ़नी है, वो बिल्कुल बेसिक से एक एक चीज पढ़ते हैं, ये उनकी स्ट्रेंथ भी है। आप खुद फोकस करेंगे कि जब आप फर्स्ट पहले साल पढ़ाई कर रहे होंगे तो आप हर एक चीज बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। एक दो साल बाद जब आप पढ़ेंगे तो आप मेन मेन चीज पढ़ेंगे और शायद कुछ चीजें छोड़ने लग जाएंगे कि चलो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, शायद वो इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन इनमें से कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जो कि आप छोड़ देते हैं और बाद में आपको लगता है कि वो काम आ सकती थी। तो यहाँ पे स्ट्रेंथ और वीकनेस हो गई है फ्रेशर वाले जो आपके बच्चे हैं, नए बच्चे हैं वो। अपॉर्चुनिटी क्या है? 2025 में सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आपके पास है समय, जो कि अभी बीच में लगातार आपके जितने भी पेपर हुए थे वहां पे नहीं मिल पा रहा था। मेंस लगा हुआ है, मेंस के बाद फ्री, फिर आपका प्री आ गया। जो बच्चे मतलब मेंस में ज्यादा अच्छे से प्रिपेयर नहीं है या थोड़ा भी प्रिपेयर है, वो डर रहे हैं कि अब मेंस प्रिपेयर करें कि प्री प्रिपेयर करें, है ना। तो हर एक दो महीने के बाद आप लगातार देख रहे थे पेपर हो रहे थे, इसकी वजह से जो बच्चे पीछे थे वो पीछे ही रह गए क्योंकि उन्हें कंप्लीट करने का टाइम नहीं मिल पा रहा था। और जो बच्चे आगे थे 2019 में भी इंटरव्यू दे रहे, 20 में भी दे रहे, 21 में भी दे रहे, 22 में भी दे रहे, मतलब उन्हीं उन्हीं बच्चों का बार बार हो रहा था। इस बार अपॉर्चुनिटी क्या है? अपॉर्चुनिटी नए बच्चों के लिए भी, पुराने बच्चों के लिए भी, कि यहाँ पे आपको समय मिल रहा है, समय मिल रहा है आपका सिलेबस अच्छे से कवर करने का, समय मिल रहा है बेसिक से एक एक चीज पढ़ने का, समय मिल रहा है अपनी जो भी छोटी छोटी वीकनेसेस हैं उनको पहचानने का और आगे बढ़ने का। और फिर थ्रेट्स, थ्रेट्स क्या है? नए बच्चों के लिए सबसे बड़ा थ्रेट जो है, जो खतरा है, वो है पुराने बच्चों से। ऐसे बच्चे जो दो तीन बार मेंस लिख चुके हैं या इंटरव्यू दे चुके हैं, ऐसे बच्चे जो सिलेक्टेड हैं लेकिन वो अपनी पोस्ट और रैंक बढ़ाना चाहते हैं, तो ऐसे बच्चों से क्या रहेगा, खतरा रहेगा, थ्रेट रहेगा पुराने बच्चों को। अब यहीं पे अगर हम बात करें नए बच्चों को, अब हम बात करें अगर पुराने बच्चे की, कि मतलब यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो एक्सपीरियंस बच्चे हैं, एक्सपीरियंस बच्चे हैं, उनको क्या-क्या खतरा रहता है या उनको मतलब उनका शॉर्ट एनालिसिस देखते हैं।
स्ट्रेंथ उनकी ये है कि उन्होंने मैक्सिमम चीजें पढ़ रखी हैं, सिलेबस चेंज हुआ है तो जो चीजें नई ऐड हुई हैं उसके अलावा मैक्सिमम चीजें उन्होंने पढ़ी हुई हैं। उन्होंने मेंस लिखा हुआ है तो उन्हें पता है गलती कहाँ पे है, सिलेबस कहाँ पे उनका नहीं कंप्लीट है, टॉपिक कौन सा उनका कमजोर है, कौन सा अच्छा है। तो जो यहाँ पे उनकी स्ट्रेंथ है, वीकनेस क्या है? वीकनेस ये है उनकी कि आप देखेंगे शुरुआती दौर में जितना ज्यादा आप फोकस होके पढ़ रहे थे, बाद के दौर में उतना ही ज्यादा आप क्या होंगे, थोड़ा ढिलाई करने लग जाएंगे। आप चार घंटे, अगर आठ घंटे पढ़ रहे थे तो आप छह सात घंटे में सोचेंगे कि बहुत है, क्योंकि आप, आप चाह, चाहें तो कर सकते हैं अपने आप को पुश थोड़ा और, कि शुरुआत में तो कर ही रहे थे आठ आठ घंटे पढ़ाई, अब भी कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको लगने लगता है कि मैं जब छह घंटे में ही उतना पूरा कर ले रहा हूँ तो जरूरत ही नहीं है ज्यादा एक्स्ट्रा मुझे कवर करने की। इस चक्कर में बहुत बार ऐसा होता है कि आप अपनी जितनी भी स्ट्रेंथ है उसको अच्छे से यूटिलाइज नहीं कर पाते, तो ये कमी रह जाती है जो पुराने बच्चे हैं उनमें। और पुराने बच्चे जो है कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रीलिम्स नहीं निकलता, मेंस पूरा कंप्लीट है लेकिन प्री नहीं निकला, तो उनकी ये भी वीकनेस है, ये भी कमजोरी है कि वो प्रीलिम्स को बहुत हल्के में ले लेते हैं और लास्ट लास्ट में सोचते हैं कि रिवीजन कर लेंगे और बाद में रिवीजन अच्छे से हो नहीं पाता, करंट अफेयर पूरा हो नहीं पाता और फिर उनका प्रीलिम्स भी नहीं निकलता। तो ये यहाँ पे उनकी वीकनेस हो जाती है। I hope जितने भी पुराने बच्चे हैं वो समझ रहे होंगे बार-बार गलती क्या हो रही है। उसके बाद अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी पुराने बच्चों के लिए भी सेम यही है कि अभी आप जिस पोजीशन में हैं आपके पास काफी समय है अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करने का, जो नई सिलेबस में चीजें ऐड हुई हैं उसको कंप्लीट करने का, आंसर राइटिंग करने का। आपके पास अपॉर्चुनिटी सबसे बड़ी है कि पुराना जितना भी हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस आपका कंप्लीट है, वो आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, बैठ के रिवीजन करना है बार-बार। नए बच्चों को तो अभी बेसिक से पढ़ना है। थ्रेट क्या हो सकता है आपके लिए भी? थ्रेट वैसे लोग हैं जो दो तीन बार इंटरव्यू दे चुके हैं, जो सिलेक्टेड हैं और अभी भी पेपर दे रहे हैं क्योंकि उनको अपनी रैंक सुधारनी है। तो ये होता है आपका स्वॉट एनालिसिस। अब देखिए मैंने इतनी सारी चीजें आपको क्यों बताई हैं, ये चीज अप्लाई होती है आपके सब्जेक्ट में भी। सब्जेक्ट में कैसे अप्लाई होती है? सब्जेक्ट में आपको दो चीजें बस लेके चलनी है, स्ट्रेंथ और वीकनेस पे। जैसे हम मान के चलिए यहाँ पे नए बच्चों की बात करते हैं, या नए बच्चों की नहीं, हम किसी भी स्टूडेंट की बात करें, किसी भी बच्चे की बात करें यहाँ पे, तो उसको पहचानना पड़ेगा कि उसकी स्ट्रेंथ क्या है। आप जब रणनीति बनाते हैं, आप जब कोई भी स्ट्रेटजी बनाते हैं तो खुद को ध्यान में रखकर बनाते हैं। आपको पता है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आप कितने घंटे पढ़ सकते हैं। जैसे जॉब वाले हैं, उन्हें ये पता है कि वो ज्यादा समय नहीं दे सकते, तो उनको दूसरी स्ट्रेंथ देखनी पड़ेगी कि कैसे मैं कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजें कवर कर लूं, कैसे जब मैं तीन से चार घंटे पढ़ूं तो मैं विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन, मेरा सिर्फ ध्यान रहे कि मैं क्या पढ़ रहा हूं। क्योंकि जरूरी नहीं है आप आठ घंटे पढ़ें, पता चला कोई कोई आठ घंटे पढ़ रहा है लेकिन इफेक्टिव जो टाइम है कि बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट होके आप कितने घंटे इफेक्टिव पढ़ रहे हैं, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये स्ट्रेंथ हो सकती है किसी बच्चे की। किसी बच्चे की स्ट्रेंथ हो सकती है कि भाई उसका स्कूलिंग जो है काफ़ी अच्छा था, पढ़ने में काफ़ी अच्छा है, एक बार में उसे सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं, तो ये उसकी स्ट्रेंथ हो गई। और यहीं पे कोई बच्चा जो स्कूल टाइम पे वीक था, तो ये उसकी सबसे बड़ी वीकनेस हो गई, क्योंकि उसको पढ़ने में बचपन से ऐसा बिल्कुल दिमाग उसने ट्रेन नहीं कर रखा है कि जो पढ़ूँगा एक बार में सब याद हो जाएगा, तो ये वीकनेस हो गई। और जो स्कूल अच्छे में, स्कूल में टॉपर था हमेशा से ही, वो उसकी पॉजिटिव होगी, पॉजिटिविटी हो गई, है ना, स्ट्रेंथ हो गया उसका। उसके बाद यहाँ पे स्ट्रेंथ क्या हो सकता है, जो पुराने बच्चे हैं उनका क्योंकि सिलेबस पूरा कंप्लीट है, सिलेबस कंप्लीट है, ये उनकी स्ट्रेंथ है। और यहाँ पे वीकनेस हो गई वही पुराने बच्चों, नए बच्चों के लिए, क्योंकि वो अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये उनकी वीकनेस हो गई। उसके अलावा स्ट्रेंथ अब किसी सब्जेक्ट में लेकर जाएँगे, जो टेक्निकल वाले हैं उनको लगता है कि आ, मतलब उनका जो ये हिस्ट्री और पॉलिटी ज्योग्राफी ये वाला आर्ट वाला जो सेक्शन है वो कमजोर होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। आपको जब इंटरेस्ट आएगा तो आप देखेंगे कि यही सब्जेक्ट आपके सबसे ज्यादा मजबूत हैं। जब आप अपनी रणनीति बनाएं, चाहे नए बच्चे हों चाहे पुराने बच्चे, ये जरूर याद रखें कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आप कितने घंटे पढ़ सकते हैं, आपकी हेल्थ कैसे रहती है, वो भी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए कोई पढ़ने में बहुत अच्छा है लेकिन वो दो तीन दिन बीमार पड़ जाता है हफ्ते में, तो वो पीछे चला जाएगा उन बच्चों से जो लगातार सात दिन पढ़ रहे हैं अच्छे से, चाहे उससे कम ही पढ़ रहे हैं, है ना। तो आपका जो हेल्थ इशू है, हेल्थ, वो भी काफी ज्यादा यहाँ पे मायने रखता है। तो ये भी एक स्ट्रेंथ भी हो सकती है, ये वीकनेस भी हो सकती है, है ना। किसी की हेल्थ अच्छी है तो वो उसकी स्ट्रेंथ है, जिसकी हेल्थ अच्छी नहीं रहती वो उसकी वीकनेस है। तो यहाँ पे हर एक बच्चे को जब अपनी रणनीति बनानी है, जब अपना टाइम टेबल पूरा सोचना है, तब उसमें ये चीज जरूर याद रखनी है कि उसकी जो स्ट्रेंथ है वो क्या-क्या है, किस किस में वो ज्यादा मजबूत है, कितने घंटे पढ़ सकता है, कितने घंटे सो सकता है, कितने घंटे वो आराम करके मतलब अपने अपने आप को कॉन्सेंट्रेट कर सकता है, और फिर उसकी वीकनेस क्या-क्या है। वीकनेस में एक चीज आएगी कि फोन बहुत यूज कर रहे हैं, वीकनेस में एक चीज हो सकती है कि आप रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हैं, पढ़ाई पे ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। एक वीकनेस हो सकती है सोशल प्रेशर, बहुत ज्यादा सोशल प्रेशर है तो उसी से आप परेशान रहते हैं, लोग क्या बोलेंगे, लोगों के कारण आप परेशान रहते हैं, तो ये आपकी वीकनेस हो सकती है। एक बच्चा पढ़ने में बहुत अच्छा है लेकिन ये इन चीजों में अपने वीकनेस के कारण पीछे हुआ जा रहा है। तो यहाँ पे हर एक बच्चे को अपनी स्ट्रेंथ देखनी है, अपनी वीकनेस देखनी है, और उसको क्या करना है, स्ट्रेंथ पे काम करना है, स्ट्रेंथ को और ज्यादा बढ़ाना है। कोई सब्जेक्ट उसका अच्छा है तो उसको और ज्यादा मजबूत करना है, और जो सब्जेक्ट उसका वीक है उस पे, क्योंकि वीक तो है ही, तो उस पे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा, उस पे ज्यादा काम करना पड़ेगा, तो वो उसको और अच्छा बनाएगा। ये आप हर चीज में अप्लाई करेंगे, चाहे वो प्रीलिम्स का आप जब प्रिपरेशन कर रहे हो, माइंड में आपके फैक्ट हो, उसमें भी आप देखेंगे कि आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रांग है, कौन सा वीक है।
जो स्ट्रांग होगा आप उसमें कोशिश करेंगे कि प्रीलिम्स में जितने भी क्वेश्चन आते हैं उस टॉपिक से आपके वो सारे सही होने चाहिए। जैसे मान लीजिए मैंने बात करी कि ज्योग्राफी मेरा अच्छा है, तो अगर प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स में ज्योग्राफी के जितने भी क्वेश्चन आएँगे, क्योंकि मेरी स्ट्रेंथ है वो, मेरे वो सारे क्वेश्चन सही होने चाहिए। और मान लीजिए मैं बात करूँ कि वीकनेस की बात करूँ यहाँ पे, तो इकोनॉमी वाला जो सेक्शन है, क्योंकि बहुत सारे फैक्ट पूछते हैं, तो वो सेक्शन मैं अपना मान लेती हूँ वीक। अगर वो सेक्शन मैं वीक मानती हूँ तो आपको फिर कोशिश करना है कि कम से कम 10 में से यहाँ पे आपके 7 क्वेश्चन जो है वो सही होने चाहिए। तो आप कोशिश करिए उन 7 क्वेश्चन पे फोकस करने की, ना कि 10 क्वेश्चन पे। ऐसे आपकी रणनीति होनी चाहिए। ये मैंने बेसिक चीजें आपको बताई हैं, अभी हम और डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका ये शॉर्ट एनालिसिस। ये अपने दिमाग में जरूर रखिएगा, अपने दिमाग में हर एक चीज के लिए आपको अप्लाई करना है। आप प्रीलिम्स पढ़ रहे हो, मेंस पढ़ रहे हो, किसी भी चीज की आप स्ट्रैटेजी बनाएँगे, रणनीति बनाएँगे पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, तो ये जरूर चेक करिएगा कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, आपके पास आ, आप भी आपके पास अपॉर्चुनिटी क्या क्या है और साथ ही साथ आपके पास थ्रेट्स क्या क्या है, ठीक है। फिर बढ़ते हैं यहाँ पे टाइम टेबल। टाइम टेबल पे एक बड़ा होता है कि हम टाइम टेबल बिल्कुल बना लेंगे और उस हिसाब से फॉलो करेंगे, और रियल में ये होता है कि टाइम टेबल आप कितना भी सोचें फॉलो नहीं हो पाता है एक टाइम के बाद, तो चीजें रैंडम ही चलने लगती हैं। सुबह उठ के लगता है चलो ये पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे। तो यहाँ पे दो टाइप के लोग हो गए, एक तो जो फुल टाइम पढ़ाई करने वाले हैं, है ना, घर से आए हैं कोचिंग करने के लिए और दूसरे शहरों में इंदौर भोपाल में रह के पढ़ाई कर रहे हैं, फुल टाइम कर रहे हैं। दूसरे हैं हाउस या हाउस वाइफ या जॉब करने वाले, जिनके पास लिमिटेड टाइम है। अब सीधी बात है, वो अपना टाइम टेबल अपने टाइम के हिसाब से बनाएँगे। अगर ये 4 घंटे ही पढ़ पा रहे हैं तो 4 घंटे के हिसाब से अपना टाइम टेबल बनाएँगे। ये कम से कम इनको 8 घंटे पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ पढ़ाई ही करने के लिए आए हुए हैं, पढ़ाई ही करने का इन्होंने डिसाइड किया है, तो इनको कम से कम 8 घंटे अपना देना चाहिए। अब यहाँ पे ये मुद्दा आता है कि ये जो 4 घंटे हैं और ये 8 घंटे हैं, अब जॉब वालों को लगेगा कि हम तो बहुत पीछे चले जाएँगे। तो याद रखिएगा यहाँ पे सबसे मेन जो आता है वो आता है कंसंट्रेशन का। आप बिल्कुल न-, मतलब यहाँ पे शांत होके कंसंट्रेट होके कितनी देर तक पढ़ाई करते हैं। आपने पढ़ी तो बहुत सारी चीजें, एक बार में एक पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिया, यहाँ कितना बैठा, यहाँ कितना समझ में आया, आप कितने लंबे टाइम तक यहाँ दिमाग में बैठा पा रहे हैं, ये जरूरी हो जाता है। इसीलिए यहाँ पे टाइम टेबल जो है उसमें भी आप अपने हिसाब से बनाएँगे कि आपको किस सब्जेक्ट पे ज्यादा ध्यान देना है, क्या आपकी स्ट्रेंथ है, क्या आपकी वीकनेस है, है ना। टाइम जितना है उस हिसाब से फिर आप डिवाइड करेंगे। और इसकी हम अभी डिटेलिंग देखेंगे कि ऐसे आप डिवाइड कर सकते हैं प्रीलिम्स और मेंस के सब्जेक्ट। अभी मैं बस ये कह रही हूँ कि आप जैसे 8 घंटे भी अगर डिवाइड करते हैं तो ऐसे करें, जो आपका वीक सब्जेक्ट है आपको उसको पहले करना है, उसको ज्यादा टाइम देना है, जो आपका कमजोर पार्ट है उसको आपको कम टाइम देना है, ठीक है। इसमें एक चीज जरूर याद रखिएगा, जब हम बात करते हैं मेंस के पेपर की, तो वहाँ पे आपको हिंदी में क्या लिखना होता है, निबंध, ऐसे जो आपका ऐसे होता है वो हिंदी में लिखना होता है। और यहाँ पे जो आपके इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे होते हैं वो पीछे रह जाते हैं। कहाँ से पीछे रह जाते हैं? पहली बात, उनको हिंदी के सब जो आपके मान लीजिए जो शब्द होते हैं, अच्छे अच्छे जो वर्ड्स हैं, वही नहीं पता होते हैं, वो ब्लैंक हो जाते हैं। लाइन लिखते लिखते बीच में ऐसा क्लिक ही नहीं करता कि यार इसको हिंदी में बोलते क्या है। बहुत बार ऐसा होता है। तो आपको हिंदी में काम करना जरूरी है, क्योंकि ऐसे जो है वो सबसे ज्यादा जो है वो मार्क्स वाला यहाँ पे आपका सब्जेक्ट है, अच्छे खासे नंबर उसमें लोगों के आते हैं। तो यहाँ पे आपको जो इंग्लिश मीडियम के हैं स्पेशली, उनको अपनी हिंदी पे काम जरूर करना है। शब्द लिखना है, शब्द में पढ़ना है। आपकी हिंदी में पकड़ इतनी होनी चाहिए कि अगर आप निबंध लिख रहे हैं उस टॉपिक में तो आप बहुत अच्छे से पूरा फ्लो में लिख पाए। तो यहाँ पे आप शुरू से याद रखिएगा कि और जो टॉपिक आप कर रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन साथ ही साथ में आपका जो हिंदी है, निबंध वाला जो है पेपर, उसके लिए आप थोड़ा-थोड़ा काम जरूर कर रहे हैं, जिससे आपकी हिंदी में पकड़ जरूर बने। जैसे आप पॉलिटी पढ़ेंगे, पॉलिटी में आप कभी भी हिंदी के शब्द नहीं पढ़ेंगे, आप आर्टिकल पढ़ेंगे, अनुच्छेद नहीं पढ़ेंगे। लेकिन जब आपको लिखना होगा ऐसे में, तो सीधी बात है आपको वहां पे अनुच्छेद लिखना पड़ेगा। तो इसलिए आपको पता होनी चाहिए क्या-क्या चीजें आप फ्लो में अच्छे से निबंध लिख पाए। तो शुरू से इसकी प्रैक्टिस जरूर करिएगा, क्योंकि लास्ट में ना ही आपके निबंध में मतलब हिंदी के इतने अच्छे शब्द याद आते हैं और ना ही आपकी स्पीड अच्छी होती है। हिंदी मीडियम वालों की सीधी बात है, वो हिंदी मीडियम में लिख रहे हैं कब से, तो उनकी स्पीड आपसे ज्यादा होगी क्योंकि आप इंग्लिश में लिख रहे थे। तो आपको हिंदी में अपनी स्पीड भी इतनी रखनी है कि निबंध का पेपर छूटे नहीं, ठीक है। फिर बात करते हैं, ये आपको लग रहा होगा कि ये युद्ध टाइप का क्यों बना रखा है। जो MPPSC है वो क्या है हमारे लिए, एक है वॉर। हम जंग में जा रहे हैं, युद्ध में लड़ने के लिए जा रहे हैं। अब युद्ध में लड़ने के लिए जा रहे हैं तो आपके पास अपने अस्त्र शस्त्र तो होने चाहिए, वेपन्स तो होने चाहिए। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो आदि मानव टाइम के वेपन लेके चल रहे हैं, मतलब उनको कुछ नहीं पता कि आज के टाइम पे ए के फोर्टी सेवन लेके लोग उतरेंगे तो हमें उनसे कम्पीट करना है, हमारा कंपटीशन ए के फोर्टी सेवन से है, तो हमें अपने आप को अपग्रेड करना पड़ेगा। उन्हें ये नहीं पता है, इस चक्कर में वो आदि मानव वाले टूल्स लेके चल रहे हैं अभी भी। कुछ जो है वो मध्यकालीन वाले तलवार वगैरह से तलवारबाजी कर रहे हैं वहां पे, और ये ए के फोर्टी सेवन वाला आता है, सबको उड़ा के रैंक लेके चला जाता है। तो ये सिर्फ मैंने समझाने के लिए आपको बताया, और मतलब ये अच्छे से आपको समझ में भी आएगा ना, रिलेट होगा कि हम यहाँ पे जब शुरू में रहते हैं, जब हमें कुछ नहीं पता, हमारे हथियार ऐसे होते हैं ना, उनको यूज करने से कोई मतलब होता है, और कभी उस चक्कर में क्या होता है आपके एक दो साल बर्बाद हो गए, प्रीलिम्स भी नहीं निकला, फिर आपको पता ही नहीं होता कि कौन सा रियल हथियार है, कौन सा आपका रियल वेपन है जो कि MPPSC आपको निकलवाएगा।
सबसे मेन बात जो है, चाहे वो पुराने हो चाहे नए हो, उनको ये समझना पड़ेगा कि आपका ए के फोर्टी सेवन कौन सा हो सकता है और आप कहाँ पे गलती कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम कहाँ जा रहे हैं, युद्ध में जा रहे हैं। युद्ध में आपको याद रखना है लीव नो स्टोन अनटर्न, मतलब कोई भी एक भी ऐसा आपको सॉल्यूशन नहीं छोड़ना है जो कि आपको अप्लाई करना पड़ता है MPPSC में। हर एक चीज अप्लाई करनी है। मतलब ऐसा है ना कि जंग और प्यार में सब जायज है, वही वाला कि आपको हर एक चीज अप्लाई करनी है, ऐसा हर एक काम करना है जिससे आपका सिलेक्शन हो सके। शुरू में नहीं पता रहता है, उसके लिए हम कुछ चीज डिस्कस करेंगे कि ये हमें कैसे पता चले कि हमें क्या-क्या फोकस करना चाहिए। सबसे पहला आता है सिलेबस। अब सब जो जितने भी टीचर हैं सब बता रहे हैं सिलेबस, सबको यही ज्ञान दे रहा है, सिलेबस देखना है, सिलेबस देखना है। लेकिन सिलेबस के साथ साथ आपको पुराने वर्ष के जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, वो भी देखने हैं। अब सबसे पहला यही क्वेश्चन आता है कि हमें करना क्या होता है। सिलेबस हमने ठीक है याद कर लिया, रट लिया, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देख लिए, लेकिन फिर भी हमें समझ नहीं आ रहा कि करना क्या है। तो याद रखिएगा यहाँ पे क्या करना होता है, सिलेबस और प्रीवियस ईयर जो आपके क्वेश्चंस हैं उन दोनों के बीच क्या रिलेशन है ये समझना होता है। इसके लिए मैंने दो वीडियो बनाए हैं, प्रीलिम्स का पोस्टमार्टम करके वीडियो है, जरूर देखिए आप। उसके बाद आपको समझ में आएगा कि कैसे आपको सिलेबस रिलेट करना होता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से, और उसके बाद अपनी पढ़ाई शुरू करनी होती है। जब आप समझ जाएंगे कि पेपर में डिमांड क्या है, पेपर पूछता क्या है, वही वही चीज आप सिलेबस से उठा के पढ़ेंगे, है ना। क्योंकि मैं अब यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल भी दिया था कि यूपीएससी में भी आपका स्वतंत्रता संग्राम आएगा, MPPSC में भी आएगा, लेकिन यूपीएससी के जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल अलग होंगे, MPPSC के अलग होंगे। अब आप सिर्फ टॉपिक देखते देख कर कि स्वतंत्रता संग्राम पूछा हुआ है, इंडिपेंडेंस के बारे में पूछा हुआ है, आप सिर्फ पढ़ाई तो शुरू नहीं करेंगे। आपको सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि उस स्वतंत्रता संग्राम के अंदर क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं MPPSC में। उतना ही डिटेलिंग आपको पढ़ना है, वैसे ही टाइप के आपको आंसर की प्रैक्टिस करनी है। तो इसलिए जरूरी हो जाता है कि आप जितने पुराने साल के पेपर हैं, चाहे वो प्रीलिम्स का हो चाहे वो मेंस का हो, आप पहले उसे एक बार देखें और सिलेबस के साथ फिर यहाँ पे क्या करें, उसको एनालाइज करें। दो वीडियो मैंने बनाए हैं, बहुत ही शानदार हैं, आप जाके जरूर देखिए प्रीलिम्स का पोस्टमार्टम, जिसमें आपको इन दोनों का कनेक्शन समझ में आएगा। प्रीलिम्स अब मतलब आपने बिल्कुल सिलेबस रट लिया, आपने समझ लिया, पुराने वर्षों के जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं आपने सब समझ लिया, अब आपने तैयारी शुरू कर दी। उसके बाद क्या होना चाहिए, थर्ड स्टेप क्या होना चाहिए, नोट्स बनाना। अब याद रखिएगा जो आपके एक्सपीरियंस बच्चे हैं उनको पता है नोट्स कैसे बनाने हैं, या उन्होंने गलती करके ही सीखा है कि नोट्स कैसे बनाने हैं। नए बच्चों के लिए मैं बता दूं, जो आपके नए स्टूडेंट हैं जो कि अभी ताजा-ताजा मैदान में उतरे हैं, वो समझ नहीं पाते हैं। वो क्या करते हैं, पहली ही चीज उन्होंने कुछ पढ़ी और उन्होंने यहाँ पे नोट्स बनाना चालू कर दिया।
ऐसा नहीं करना है, ऐसे में तो आपकी पता नहीं कितनी कॉपी भर जाएँगी। आपको पहले सारे के सारे जितने भी अवेलेबल यहाँ पे चीजें हैं वो पढ़नी है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपको प्राचीन भारत के बारे में पढ़ना है, प्राचीन भारत, या स्पेसिफिक हम मान लें सिंधु सभ्यता के बारे में, इंडस वैली पढ़ना है ना, सिंधु सभ्यता। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि आपके पास क्या-क्या है। आपके पास एनसीईआरटी हो सकती है, एनसीईआरटी आप पढ़ सकते हैं, आप बुक्स पढ़ सकते हैं, आपको और समझना है तो यूट्यूब में किसी टीचर का आप देख सकते हैं, आप किसी और कोचिंग वगैरह के नोट्स देख सकते हैं, आपके पास बहुत ऑप्शन है। तो पहले आप ये चीजें सारी कर लें, उसके बाद आपको जो समझ में आए ओवरऑल कि हाँ ये सही लग रहा है, ये सही लग रहा है, उसका लास्ट में जाके क्या करें, यहाँ पे नोट्स बनाएँ, है ना, उसका जाके नोट्स बनाएँ, क्योंकि नोट्स आपको फाइनल वाला बनाना है। ये नहीं कि पहले आपने बहुत सारी चीजें कर ली, अब एक ही टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट आपका हो गया है। और आपके सब्जेक्ट के लिए क्या जरूरी है, आपके पेपर के लिए क्या जरूरी है, ये आप प्रीवियस ईयर के पेपर देखकर जान ही जाएँगे। तो आपको अपनी मेन कॉपी में जो आपकी मेन नोट्स है, जिसको आप लास्ट तक रिवाइज करेंगे, उसमें मेन मेन चीजें होनी चाहिए, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। और साथ ही में आपको क्या करना है, चाहे तो कॉपी के लास्ट में, जैसे ये आपका एक टॉपिक है, टॉपिक के एंड में जगह छोड़ दीजिए, या चाहे यहाँ दोनों साइड में से किसी एक साइड मार्जिन बना लीजिए। उस मार्जिन में आपको क्या करना है, उस मार्जिन में आपको सबसे मेन बात, अगर यहाँ पे प्री से रिलेटेड कुछ फैक्ट मिल रहा है जो कि आपको लूसेंट में नहीं मिल रहा है, अगर एक्स्ट्रा मिल रहा है तो आप यहाँ प्री से रिलेटेड फैक्ट मिलेंगे। इसके अलावा करंट की कोई चीज आपको अगर मिल रही है, आप वो यहाँ पे लिखेंगे। इसके अलावा जैसे एथिक्स वगैरह में आपको एग्जाम्पल देने पड़ते हैं, अगर हम ईमानदारी की बात करें तो ईमानदारी का एक अच्छा एग्जाम्पल देना पड़ता है। तो ऐसे ही जब आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, करंट अफेयर पढ़ेंगे, तो आपको कुछ एग्जाम्पल मिलेंगे कि वो ईमानदारी, मतलब ईमानदारी को दिखाते हैं या सत्यनिष्ठा, इंटीग्रिटी को दिखाते हैं। तो वो एग्जाम्पल आप पेपर फोर जब लिख रहे होंगे, पेपर फोर के नोट्स में आप साइड में यहाँ पे एग्जाम्पल जरूर लिखेंगे, क्योंकि वो बहुत काम आते हैं। जितना यूनिक अच्छा रहे आपका एग्जाम्पल रहेगा, जितना ही रिलेटेबल आज के टाइम से आपका एग्जाम्पल रहेगा, उतना ही ज्यादा आपको नंबर मिलेंगे। तो पेपर फोर में आपको एक चीज ये एक्स्ट्रा क्या करनी है, एग्जाम्पल भी लिख लेना है कि पेपर फोर में काम आएगा, ऐसा हुआ था, ठीक है। और प्री और करंट जितना भी आप पढ़ते हैं उससे जो भी आपको फैक्ट मिलता है वो एक्स्ट्रा फैक्ट आप यहाँ पे लिखते जाएँगे साइड में। मार्जिन अगर आपको बनानी पड़ रही है हर पेज में तो आप ऐसा करिए, लास्ट का पेज छोड़ दीजिए एक पेज, कि यहाँ पे फैक्ट से रिलेटेड आपको सारी चीजें लिखनी है। इसके अलावा करंट से रिलेटेड आपको ऐसे बहुत सारे टॉपिक मिलेंगे जो आप मेंस में हूबहू यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपकी जनसंपर्क विभाग जो है आपका मध्य प्रदेश वाला, तो उसमें बहुत सारी चीजें आती रहती हैं। मोदी, आपके यादव जी ने क्या कहा, सीएम यादव जी ने क्या कहा, उसके अलावा मोदी जी ने क्या कहा, तो उनकी जो लाइनें होती हैं, जो स्कीम्स हैं, उनकी आप लाइनें सीधे यूज कर सकते हैं। तो वो चीजें भी आपको यहीं पे ऐड करनी है, है ना, करंट से रिलेटेड जो आप मेंस में यूज करेंगे। तो याद रखिएगा, आपको नोट्स जब बनाना है तो ऐसे बनाने हैं कि वो फाइनल हो, बस जो एक्स्ट्रा चीजें मिलती जाएंगी करंट अफेयर से और आपके जो प्रीलिम्स वाले फैक्ट हैं वो हो गया, इसके अलावा पेपर फोर में जो एग्जाम्पल हो गए, ये चीजें बस आप ऐड करते हुए जाएंगे। हाँ, यहाँ पे जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो याद रखेंगे कि उन्हें यहाँ पे हिंदी के जो अच्छे शब्द मिल रहे हैं करंट अफेयर में वो जरूर लिख लेंगे, है ना। बड़े-बड़े शब्द जो लिखने में आपको शायद क्लिक नहीं करें, आपको पता है, लेकिन शायद जब आप लिख रहे हो तो वो क्लिक नहीं करें उस टाइम पे, क्योंकि प्रेशर बहुत ज्यादा रहता है, टाइम कम रहता है। तो आप हिंदी के शब्द जरूर लिखते चलेंगे यहाँ पे कि आपके हिंदी के शब्द भी अच्छे रहें, स्ट्रांग रहें, ठीक है। ये हो गया आपका तीसरा टॉपिक जिसमें आपको क्या करना है, नोट्स बनाना है। अब आता है फिर चौथा, रिवीजन। अब देखिए रिवीजन क्या है, वही फिर रियलिटी की बात करते हैं। शुरू शुरू में रिवीजन चल रहा होता है, एक टाइम के बाद तीन चार महीने बाद ये रिवीजन जो है ये प्रॉपर हो नहीं पाता, स्पेशली उन टॉपिक्स का नहीं हो पाता जो हम शुरू में पढ़ रहे थे, बिल्कुल शुरू में। और रिवीजन अगर नहीं होगा तो यहाँ पे सबसे ज्यादा जो नुकसान होगा वो होगा जो आपके नए बच्चे हैं, नए बच्चे, क्योंकि इन्होंने अभी पहली बार कोई भी टॉपिक पढ़ा है, चाहे वो हिस्ट्री हो कोई या ज्योग्राफी हो, अभी पहली पहली बार ही पढ़ा है और वो रिवीजन नहीं करेंगे तो यहाँ पे मान लीजिए कि वो सारा का सारा ब्लैंक हो जाएगा। तो इसलिए रिवीजन जरूरी है। अब रिवीजन कैसे करें, तो आप क्या करेंगे, हफ्ते में, जब हम टाइम टेबल अभी देखेंगे, आप हफ्ते में संडे संडे जो है, संडे संडे आप अपनी एक चेकलिस्ट बनाएंगे, हर संडे चेक करेंगे कि आपने इतना इतना पढ़ा है और इतना इतना रिवीजन कर लिया। संडे आप ऑफ भी रखेंगे कि आप एक, आपने एक हफ्ते बहुत पढ़ाई करी है तो संडे ऑफ रख सकते हैं। हमें वहां पे सिर्फ क्या करना है, प्रीवियस वाला जितना भी एक हफ्ते में पढ़ा है वो रिवीजन करना है। ये सिर्फ फ्रेशर के लिए है और एक्सपीरियंस वाले बच्चों के लिए। जो आपके जॉब वाले बच्चे हैं, हाउस वाइफ हैं, उनको संडे के दिन पूरा पूरा दिन देना है। हाउस वाइफ को तो नहीं होगा, लेकिन जो जॉब वाले हैं जिनका संडे ऑफ रहता है वो अपना आराम से सात आठ घंटे निकाल सकते हैं और जितना भी हफ्ते में उनका कवर नहीं हो पाया वो एक साथ कवर कर सकते हैं। रिवीजन जरूर करना है, एक दिन आपको फिक्स रखना है कि इस दिन मुझे सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। अगर आप ऐसे रखेंगे फिक्स तो ये होगा कि उस दिन आपको कुछ और नहीं समझ में आएगा, आप रिवीजन करने बैठ ही जाएंगे। तो याद रखिएगा आपको क्या करना है, एक दिन हफ्ते में फिक्स रखना है जिसमें आपको सिर्फ रिवीजन करना है, देखना है कि हमने एक हफ्ते में क्या पढ़ा, हमें अपनी तैयारी को और ज्यादा स्पीड में लाना है या नहीं, कि सब टाइम टेबल के हिसाब से ही चल रहा है। और दूसरा, जितना भी पढ़ा है उसको क्या करना है, रिवाइज करना है, ठीक है। जितना ज्यादा आप रिवीजन करेंगे उतना ही ज्यादा आपको कॉन्फिडेंस आएगा। पांचवा है आंसर राइटिंग। जब आपने नोट्स बना लिए, अभी हम क्या कर रहे थे, यहाँ पे हमने यहाँ पे नोट्स बना लिए, ठीक है, नोट्स बना लिए, मेन मेन चीज लिख ली। और यहाँ पे याद रखिएगा हम सारे सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं और एटलीस्ट उन सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, जैसे जैसे आपका सब्जेक्ट कंप्लीट होते जाएँगे आप आंसर राइटिंग चालू कर देंगे। आंसर राइटिंग आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी कर सकते हैं या अपने से नए नए क्वेश्चन बना के आप सॉल्व कर सकते हैं। आंसर राइटिंग क्यों जरूरी है? जब आप प्रीलिम्स क्रॉस करके जाएँगे, प्रीलिम्स का कट ऑफ निकाल के जाएँगे, तो आपको लग, जब आप पहला अपना मेंस लिखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी जो स्पीड है वो काफी कम है, स्पीड ही काफी कम है। आपको लगभग, मतलब यहाँ पे मैं बात करूँ एक पेपर की, है ना, क्योंकि एक पेपर में दो भाग होते हैं, पार्ट ए पार्ट बी। तो अगर मैं एक पार्ट की बात करूँ, जैसे मान लीजिए पार्ट ए की बात करूँ, तो उसमें आपको क्वेश्चन कितने करने हैं, यहाँ पे आपके सबसे पहले तो पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे ट्वेंटी वर्ड्स वाले, है ना। उसके बाद रहेंगे आपके दस क्वेश्चन कितने वाले, सिक्सटी वर्ड्स वाले। और यहाँ पे आपके टू हंड्रेड वर्ड्स में रहेंगे कितने क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये तीन सौ, ये छह सौ और ये एक हजार, लगभग आपको उन्नीस सौ लिखना पड़ेगा एक पार्ट में, एक पेपर में नहीं, एक पार्ट में। तो यहाँ पे उन्नीस सौ शब्द लिखने के लिए आपकी स्पीड उतनी होनी चाहिए कि आपका पेपर नहीं छूटे। उसके अलावा आपका पूरा कंटेंट तैयार होना चाहिए कि आपके जितने भी क्वेश्चन उसमें आ रहे हैं, जो बिल्कुल आपके पास लिखे नहीं थे, आपने पढ़े नहीं थे, वो तो नहीं बनेगा, लेकिन जितने आपने पढ़े हैं आप उन्हें बहुत अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से लिख पाए, इसके लिए आपकी स्पीड होनी बहुत जरूरी है। इसके लिए आपका आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना जरूरी है। अब यहाँ फिर वही क्वेश्चन आता है कि आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कब स्टार्ट करें। जो आपके नए बच्चे हैं, नए बच्चे तो पहले पढ़ेंगे फिर आंसर राइटिंग स्टार्ट करेंगे, और जो पुराने बच्चे हैं वो सिर्फ और सिर्फ ध्यान देंगे आंसर राइटिंग पे, क्योंकि पुराने बच्चों के पास जो तैयार नहीं है, आप पहले वो पूरा तैयार कर लीजिए, साथ ही साथ में अपनी आंसर राइटिंग चल, करते रहिए जो आपका पोर्शन तैयार हो चुका है। नए सिलेबस में जितना भी ऐड हुआ है टॉपिक, उनकी आप नोट्स बनाते जाइए, साथ ही साथ पुराने वाले जितने भी टॉपिक है उनकी आंसर राइटिंग करते जाइए, जिससे आपको पता रहे कि इस बार पेपर में जब आप लिखने जाएँगे मेंस तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, आपकी स्पीड के कारण कुछ नहीं छूटने वाला। आपको शुरू से ये कॉन्फिडेंस रहना चाहिए, अपने दिमाग में आप क्लियर रखिए कि पेपर तो छूटने वाला है नहीं, है ना, पूरा ही कंप्लीट करना है, इतनी आपकी स्पीड होनी चाहिए और उतना ही बेहतरीन आप लिख कर भी आए। ये नहीं कि मतलब खत्म हो जाए लेकिन आपने कुछ अच्छा नहीं लिखा, अच्छा भी लिखा होना चाहिए। फिर आता है टारगेट। ये पाँच आपके क्या थे, मेन आपके अस्त्र शस्त्र थे जो आपको शुरू से अपने साथ लेके चलने हैं। आंसर राइटिंग करनी है, आपको सिलेबस रखना है, आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को देखकर चलना है कि हमें सिलेबस से क्या-क्या पढ़ना है। फिर बात आती है यहाँ पे टारगेट की, टारगेट कैसे बनाएँ। तो क्योंकि अभी हमारे पास टाइम है तो अब हमें टारगेट तो डिसाइड करना पड़ेगा। बिना टारगेट बनाए हमारा दिमाग रैंडम काम करेगा। उठ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हैं, मूवी देखने का मन किया, मूवी देख लिए, सो गए, तो दिमाग को बताना पड़ेगा, थोड़ा डिसिप्लिन में रखना पड़ेगा कि नहीं आज ये काम करना है, जिससे वो थोड़ा एक्टिव रहे। तो टारगेट क्या करेंगे हम, तीन भागों में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले तो दिन वाले में कि एक दिन में दिमाग क्या है, अगर आप एक मतलब एक बार में बता देना कि पांच महीने में इतना कंप्लीट करना है, तो पहले ही दिन से दिमाग घबरा जाएगा कि इतना काम है, तो वो क्या करेगा, फिर वो इग्नोर करना चालू करेगा, क्योंकि हमारा माइंड वही काम हमसे करवाता है जो हमें करने में अच्छा लगता है। तो आपको बताना पड़ेगा कि ये काम अच्छा है, कर सकते हो तुम। इसीलिए आपको सिर्फ दिन के हिसाब से अपने टारगेट सेट करना है, आज इतना कंप्लीट करना है, आज इतना कंप्लीट करना है। उसके बाद मैंने बताया वीक में, एक हफ्ते में आप संडे रखेंगे, ठीक है, संडे आप रखेंगे रिवीजन करने के लिए, और उस संडे में ही आप देखेंगे कि एक हफ्ते में आपने कितना कंप्लीट किया। आपको ये जरूर दिमाग में होना चाहिए कि मंथ में, मंथ के एंड में आपके कितने टॉपिक कंप्लीट होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, पहला टॉपिक क्या होगा, पहला सब्जेक्ट क्या होगा, ये सब डिसाइड मत करिए। जितना ही ज्यादा आप स्ट्रिक्ट टाइम टेबल बनाएंगे, याद रखिएगा स्ट्रिक्ट नहीं बनाना है, दिमाग को ये नहीं बताना है कि बहुत कठिन है, ये ये करना है, ऐसे नहीं बताना है। उसको क्या करना है, उसको बताना है कि हमें एक महीने में, मान लीजिए कि यहाँ पे पेपर फोर खत्म करना है एक महीने में, पेपर फोर का कौन सा पार्ट कब पढ़ना है, पार्ट ए पढ़ना है, पार्ट बी पढ़ना है, वो आप पे डिसाइड करेगा। और उसके लिए आप सिर्फ एक दिन का क्या बनाइएगा, टारगेट बनाइएगा कि आज इतने टॉपिक कंप्लीट करने हैं, आज दो टॉपिक पढ़ने हैं, दो टॉपिक के नोट्स बनाने हैं, उसके लिए जो जो भी चीजें लगेंगी आप वो करेंगे। तो याद रखिएगा यहाँ पे आप अपने दिमाग को ज्यादा प्रेशर नहीं देना है, क्योंकि अभी लग जरूर रहा होगा कि आप टाइम टेबल पूरा बना लेंगे, सब बिल्कुल एक बार में कर देंगे, लेकिन दिमाग आपका थोड़े टाइम बाद बोलने लग जाएगा कि ये बहुत ज्यादा टफ पड़ रहा है, मेरे से ना हो पाएगा, है ना। इसलिए आपको एक एक दिन का टारगेट बनाना है। और मैं ये रियलिस्टिक बात बता रही हूँ, ऐसा नहीं है कि मतलब मैं हवा हवाई बातें कर रही हूँ, ये रियलिस्टिक बता रही हूँ। आप एक दिन का टारगेट बनाएंगे, आपके लिए इजी रहेगा। एक एक दिन आप फोकस करते करते एक हफ्ते में देखेंगे कि चलो इतना पूरा हो गया, तो दिमाग आराम से एक्सेप्ट कर लेगा। एक साथ आप एक महीने का बना लेंगे और बताएंगे कि एक एक घंटे का बिल्कुल बना लेंगे कि आठ बजे सोना है, नौ बजे उठना है, तो ऐसे दिमाग नहीं काम करेगा। तीन चार दिन आप फॉलो करेंगे रूटीन, उसके बाद सब बिगड़ जाएगा, ठीक है। तो आपको ऐसे बनाना है जो आप लंबे टाइम तक सस्टेन कर पाए, ऐसा टाइम टेबल। डे करना है, डे एक हफ्ता कंप्लीट हुआ, हफ्ते में आपने देखा यहाँ पे आपने क्या किया, एनालाइज किया कि आपके एक हफ्ते में आपने क्या-क्या कंप्लीट किया है। एनालाइज करने के साथ साथ क्या किया आपने, एनालाइज करने के साथ साथ रिवीजन किया, सारा का सारा आपने रिवीजन किया जितना भी पहले पढ़ा हुआ था। साथ ही साथ में आपने क्या किया, यहाँ पे जैसे मान लीजिए जॉब वाले हैं तो जॉब वाले संडे को और थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम देके हर चीज करेंगे, रिवाइज भी करेंगे, नई चीजें जो हैं वो भी ऐड करेंगे, तो आपका जितना पुराना है वो कवर होता चले, ठीक है। रिवाइज करने में भी याद रखिएगा, जो बिल्कुल ताजा ताजा पढ़ा है उसको थोड़ा जल्दी रिवाइज करना है, पुराना वाला जो आपको लग रहा है कि हाँ ये दिमाग में है, याद है, उसको थोड़े टाइम बाद रिवाइज करना है कि हाँ ठीक है ये तो याद है ही दिमाग में, ठीक है, लेकिन रिवीजन जरूर करना है। फिर आपको मंथ में ये देखना है कि आपने एक महीने के लिए जो भी सोचा था वो कंप्लीट हुआ कि नहीं। आपके मान लीजिए बीच में आप बीमार पड़ जाते हैं, कहीं जाना पड़ जाता है, थोड़ा बहुत टाइम भी वेस्ट हो जाता है, इसलिए आपको स्ट्रिक्ट टाइम टेबल बहुत नहीं बनाना चाहिए क्योंकि बहुत ज्यादा नहीं फॉलो हो पाता। हाँ, एक महीने का ओवरऑल आप सोच के चलिए कि पेपर फोर कंप्लीट करना है, तो ऐसे आप कंप्लीट कर ले जाएंगे। फिर टाइम टेबल जो है यहाँ पे हमें टाइम क्या रखना चाहिए टाइम टेबल का, तो अभी नोटिफिकेशन तो आया नहीं है, नोटिफिकेशन नहीं आया है तो हमने डिवाइड कर रखा है, जैसे बहुत सारे लोगों ने बताया कि शायद दिसंबर तक नोटिफिकेशन आएगा, मार्च में जाके पेपर होगा। तो हम, मैंने क्या कर रखा है, मैंने रियलिस्टिक बातें लेकर चली है कि मान लीजिए नोटिफिकेशन जब भी आ रहा है तो एक हमें टारगेट दिमाग में रखना है नोटिफिकेशन आने के पहले तक, जब तक नोटिफिकेशन नहीं आ रहा तब तक हम क्या-क्या कर सकते हैं। दिमाग में आप फिर भी लेकर चलेंगे कि यहाँ मान लीजिए दिसंबर में आता है नोटिफिकेशन, तो अभी अगस्त से लेके दिसंबर तक का टाइम है आपके पास, ठीक है, इतना टाइम है आपके पास। फिर एक है नोटिफिकेशन आने के बाद और प्रीलिम्स के पहले, तो यहाँ पे आपको दो महीने मिलते हैं, है ना, दिसंबर से जैसे जनवरी फरवरी मिलेगा, मार्च में पेपर होगा, तो दो से तीन महीने यहाँ पे आपको मिलते हैं। और फिर सेम ऐसे ही प्रीलिम्स के बाद मेंस के लिए आपको दो से तीन महीने, अगर ये मार्च में होता है तो वो जुलाई तक में होगा, तो यहाँ से आपको दो से तीन महीना मिलता है। आप इतना एवरेज लेके चलेंगे। नोटिफिकेशन आने के पहले अभी हम लेके चल रहे हैं अगस्त से दिसंबर तक, दिसंबर से मान लीजिए मार्च में होता है पेपर, तो तब का एक आपका टाइम हो गया, और फिर प्रीलिम्स और मेंस के बीच का टाइम हो गया। अब यहाँ पे ये समझने की बात है कि इस टाइम पे लोग जो काम करेंगे, आप जो काम करेंगे वो भी डिवाइडेड होगा दो भागों में। फ्रेशर अलग काम कर रहा होगा और जो आपका एक्सपीरियंस वाला बंदा है या बंदी है वो अलग काम कर रही होगी। कैसे? फ्रेशर वाला जो है सबसे पहले तो अब क्योंकि ये पहली बार ही पढ़ना चालू कर रहा है ना, ये पहली बार ही चालू करेगा ओम नमः शिवाय वगैरह लिख के, तो उसको क्या करना है, ऐसे सब्जेक्ट चूज करने हैं जिसमें उनका इंटरेस्ट बना रहे। जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, ये ऐसे सब्जेक्ट हैं कि आप किसी भी टीचर से पढ़ेंगे आपको अच्छे से समझ में आएगा, तो आप कनेक्ट कर पाएंगे। अगर आप बिल्कुल एक साथ पेपर फोर उठा लेते हैं, मान लीजिए आप एथिक्स पढ़ने लग गए, तो वो थोड़ा सा ऐसा टॉपिक है कि आपको उसके लिए समझना पड़ेगा बहुत सारी चीजें, ऐसे बिल्कुल फैक्ट पे बेस नहीं है कि हिस्ट्री जैसे ज्योग्राफी जैसे समझ में आ जाए। तो इंटरेस्ट बनाने के लिए, क्योंकि आप पहली बार पढ़ रहे हैं, आप नॉर्मल जो सिंपल सब्जेक्ट है उससे शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा आपके पास अगस्त से दिसंबर तक का टाइम है।
अगस्त से दिसंबर तक में आपको इनके साथ साथ इनको शुरुआती दौर में तो पढ़ना है, लेकिन बीच में जब आपकी रिदम बन जाए तब आपको शिफ्ट करना है किसमें, पेपर फोर में, पेपर फोर, पेपर थ्री, ठीक है। और इंग्लिश मीडियम जो वाले हैं वो पेपर सिक्स में भी फोकस करेंगे, फाइव में भी फोकस करेंगे। हिंदी मीडियम वाले क्योंकि हिंदी उनकी ठीक ठाक है, ऐसे में भी वो ठीक ठाक काम कर लेंगे। इंग्लिश मीडियम वाले इस पे भी काम करना जरूर चालू करेंगे। तो ये फ्रेशर के लिए हो गया कि आप पहले अपने आप को ना नॉर्मल करिए सब्जेक्ट के साथ कि हाँ ठीक है, समझ में आ जाएगा, चीजें याद होने लग जाएंगी जैसे ही आप रिलेट करने लग जाएंगे चीजों को। उसके बाद आप पेपर फोर में शिफ्ट करिएगा जहां पे थोड़ा ज्यादा दिमाग लगाना पड़ता है। फिर आते हैं एक्सपीरियंस वाले। एक्सपीरियंस वाले हैं, इनको सिर्फ और सिर्फ उस पर ध्यान देना है जिसके नोट्स नहीं बने हैं। ये उन टॉपिक्स पे ध्यान देंगे, उन टॉपिक्स पे ध्यान देंगे जिसके नोट्स नहीं बने हैं उनके पास। तो सबसे पहला क्या काम होगा, सारे के सारे आप नोट्स कंप्लीट करिए, अपने नोट्स कंप्लीट करिए। मैंने बता ही दिया, नोट्स आपको सबसे लास्ट में बनाना है, जो बिल्कुल फाइनल हो, उसमें कुछ भी ज्यादा चीजें करनी नहीं हो ऐड। तो नोट्स आप कंप्लीट करिए जो भी नए टॉपिक ऐड हुए हैं, नए टॉपिक जितने भी हैं, क्योंकि नए टॉपिक का भी आपके पास नोट्स नहीं होगा, तो सबसे पहले उसको पढ़िए, नोट्स कंप्लीट करिए। साथ ही साथ ये जो अगस्त से दिसंबर तक का टाइम है, इसमें आपको मेंस से रिलेटेड सारी चीजें कंप्लीट रखनी है और आंसर राइटिंग करनी है। आंसर राइटिंग दिमाग में ये लेकर चलना है कि इस बार मेंस जब मैं लिखूंगा या लिखूंगी तो वो क्लियर होगा ही, ठीक है। दिमाग में ये बिल्कुल क्लियर रखना है, क्योंकि आपको इतनी प्रैक्टिस कर लेनी है हर एक क्वेश्चन की, हर एक टॉपिक की अगस्त से दिसंबर तक में, कि आपको क्लियर रहे कि अब बिल्कुल हर एक टॉपिक अच्छे से हो जाएगा मेरा क्लियर, जितने भी एक्सपीरियंस वाले हैं। क्योंकि आपको पता है मेंस के टाइम पे एक ही चीज आती है, या तो स्पीड कम होती है या तो आपके पास पूरा कंप्लीट होता नहीं सिलेबस, तो आप अच्छे से आंसर लिख नहीं पाते। तो आपको सिर्फ ध्यान देना है किसमें, अपने मेंस टॉपिक में। याद रखिएगा, आपको सिर्फ और सिर्फ मेंस पे ध्यान देना है। इनको भी देना ध्यान मेंस पे ही है, है ना, इनको भी मेंस पे ही देना है, लेकिन पहले रिदम बनानी है कि आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाएं, आपको बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, उसके बाद आप क्या करें, और भी सब्जेक्ट को ऐड करना चालू करें, ठीक है। तो दोनों का अलग-अलग तरीका रहेगा। जैसे मैंने बताया ना कि एक ही चीज सबके लिए अप्लाई नहीं होगी, आपको देखना है आपकी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, कौन सा सब्जेक्ट आपका अच्छा है, कौन सा वीक है, उस पर काम करना है। वीक सब्जेक्ट पे ज्यादा काम करना है और स्ट्रेंथ जो है आपकी, जो भी आपका अच्छा सब्जेक्ट है उसको और स्ट्रॉन्ग करना है। फिर आता है यहाँ पे नोटिफिकेशन के पहले तो आपने क्या कर लिया, यहाँ पे आपने मेंस पढ़ लिया, ठीक है, मेंस कंप्लीट किया। अब सारे बच्चे मेंस ही कंप्लीट करेंगे, उनको चाहे इंटरेस्ट थोड़ा कम भी आए फिर भी, क्योंकि लास्ट में आपका प्रीलिम्स निकल जाता है, मेंस में बहुत प्रॉब्लम आती है, स्पीड की दिक्कत है, पेपर कंप्लीट नहीं हो पाता उसके लिए, या फिर हमारा सब्जेक्ट ही पूरा नहीं हुआ रहता, तो वो करना जरूरी है। जब नोटिफिकेशन आ जाएगा और प्रीलिम्स का टाइम रहेगा तो सीधी बात है यहाँ पे आप प्रीलिम्स भी चालू करेंगे और मेंस जो है, मेंस के सिर्फ वो टॉपिक उठाइएगा जो कि दोनों में कॉमन है, जैसे हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, जो कि आपके बेसिक क्वेश्चन है वो प्रीलिम्स में भी बन जाते हैं, क्योंकि तो यहाँ पे ये चीज इसमें काम आ जाएगी। तो ये आप यहाँ पे रिवीजन भी कर सकते हैं जिनका पूरा नहीं हुआ है। मान लीजिए यहाँ पे आपके कुछ सब्जेक्ट पूरे नहीं हो पाए अगस्त से दिसंबर तक में, तो उन सब्जेक्ट को आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन कोशिश करिएगा कि यहाँ पे वही सब्जेक्ट आप पढ़ें जो कि आपको प्रीलिम्स में भी काम आए, है ना। फिर प्रीलिम्स में एक चीज और याद रखनी है, बहुत सारे जो आपके बच्चे होते हैं उनके प्रीलिम्स नहीं निकलता है, मेंस उनका सब तैयार है, प्रीलिम्स ही नहीं निकल रहा। तो यहाँ पे जो आपके एक्सपीरियंस वाले बच्चे हैं, है ना, एक्सपीरियंस वाले बच्चे हैं वो हल्के में नहीं लेंगे। सबसे मेन बात, यहाँ पे प्रीलिम्स को हल्के में नहीं लेंगे। जैसे मान लीजिए हमने बात करी कि मार्च में पेपर है, तो आप फरवरी मिड से, मतलब यहाँ पे मिड फरवरी से क्या करेंगे, मिड फेब से स्टार्ट कर देंगे सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स पढ़ना, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना। प्रीलिम्स को भी हल्के में नहीं लेना है, कभी-कभी प्रीलिम्स नहीं निकल पाता, मेंस के लिए तो तैयार बैठे हैं, इंटरव्यू दे चुके हैं दो तीन बार, लेकिन प्रीलिम्स नहीं निकला, तो प्रीलिम्स को हल्के में नहीं लेना है। फिर बात आती है प्रीलिम्स और मेंस के बीच का जो टाइम है। सीधी बात है, अगर आपका कंप्लीट नहीं हुआ होगा तो वो आपका एक थोड़ा वीक पॉइंट हो जाएगा। अगर आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो आपकी वो वीकनेस हो सकती है। आपको क्या करना रहेगा, आपको उसको कवर करके फिर आंसर राइटिंग करनी रहेगी। और जो जिनका पूरा का पूरा सिलेबस कवर रहेगा उन्हें सिर्फ और सिर्फ क्या करनी रहेगी, आंसर राइटिंग करनी रहेगी। आंसर राइटिंग करनी रहेगी। हर एक टॉपिक की अलग-अलग आप टेस्ट देंगे, देखेंगे कि उस टाइम लिमिट में आप सारा कवर कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सारी चीजें हो गई आपके टाइम टेबल से रिलेटेड। टाइम टेबल मैंने वही बताया, फिक्स मत बनाइएगा, डे आपको एक एक दिन के हिसाब से अपना टाइम टेबल बनाना है। संडे को आपको चेक करना है आपका कितना कवर हो गया है, कितना बाकी है, रिवीजन भी करना है और महीने के एंड में आपको देखना है कि आपने जो एक पूरा टॉपिक सोचा था वो कंप्लीट हो गया है या नहीं। ठीक है, फिर बात आती है कि आपके इस जंग में, क्योंकि हम जंग लड़ रहे हैं, वॉर लड़ रहे हैं ना, तो इसमें आपकी एनिमी कौन-कौन है। तो सबसे पहला एनिमी है फोन। आपको भी पता है हमें रील्स देखने की, हमें वीडियोस देखने की बहुत ज्यादा आदत लग चुकी है। इसके लिए बस एक ही ऑप्शन है, जब आप पढ़ाई करें, अगर फोन से पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, बुक से पढ़ रहे हैं या किसी और चीज से, तो अपना फोन साइलेंट पे साइड में रखा करें। मान लीजिए फोन से पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन रहता है, है ना, डू नॉट डिस्टर्ब.
डीएनडी उसको ऑन करके रखें, जैसे कॉल या मैसेज किसी का आता है तो उस टाइम पे ना आए। व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम इन सब के नोटिफिकेशन अपने पढ़ते टाइम ऑफ करके रखें। उसको मतलब ऑफ आप पूरे टाइम के लिए कर सकते हैं कि जब आपको देखना हो कि किसका मैसेज आया तभी दिखे आपको, उसके अलावा दूसरा कोई आपको डिस्टर्ब नहीं कर सके पढ़ाई के टाइम पे। ये तो आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा, इतना डिसिप्लिन आपको रखना पड़ेगा। दूसरा आता है रिलेशनशिप्स। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये मतलब बेबी शोना के चक्कर में नहीं पढ़ना है। मुझे ऐसा लगता है कि आप ऐसी एज में होते हो जहाँ अगर आप मान लो किसी को लाइक करने लग गए तो आप कंट्रोल नहीं कर पाते, बड़ी मुश्किल से उसको इम्प्रेस करते हो। अब आपसे हो तो नहीं रहा क्योंकि डोपामिन रिलीज हो रहा है, आपको अच्छा लग रहा है बात करके, मिल के, घूम के। तो आप क्या कर सकते हो, उन सारी चीजों को टाइम वेस्ट ना करते हुए आप सामने वाले को समझा सकते हो कि भाई आप कैसे वो सामने वाला आपके पढ़ाई में हेल्प कर सकता है। वो आपसे पूछे कोई सब्जेक्ट या कोई टॉपिक, अगर दोनों पीएससी की तैयारी ही कर रहे हैं तब तो और अच्छा है, दोनों एक दूसरे को टारगेट दे सकते हैं। यहाँ पे दोनों एक दूसरे को टारगेट दीजिए कि कल इतना करके आना है, कल इतना रिवाइज करना है, फिर पूछिए एक दूसरे को, सॉल्यूशन बताइए। ऐसे करके आप एक दूसरे की बहुत अच्छे तरीके से हेल्प कर सकते हैं पढ़ाई में और दोनों लोग सिलेक्शन ले सकते हैं। तो ये फायदा ही करता है, आप किसी और से ना डिस्कस करके उसी करिए। मान लीजिए आपका पीएससी से रिलेटेड नहीं है कोई जो फ्रेंड है आपका, तो पीएससी से रिलेटेड नहीं है, फिर भी आप उसे बोलिए कि तुम मुझसे पढ़ाई की ही बातें किया करो, है ना। थोड़ी बहुत यहाँ वहाँ की बातें चलती हैं, लेकिन पढ़ाई की बातें डिस्कस करेंगे। आप उसको कुछ बताइए, आपने जो भी अभी नया पढ़ा आप डिस्कस करिए कि क्या क्या पढ़ा आपने, तो उससे क्या होगा, आपका जो टाइम है, आप बातें भी हो जाएँगी और आप पढ़ाई भी कर पाएँगे उस टाइम पे। उसके अलावा मनी, किसी के पास पैसे नहीं होते हैं तो आपको फोकस करना है कि 2025 किसी भी हालत में आपको मनी, टाइम या सोशल प्रेशर, टाइम जैसे जॉब वाले हैं, सोशल प्रेशर जैसे आप घर पहुंचो और पूछे कि बेटा इतने साल से इंदौर में रह रहे हो, अब क्या कर रहे हो, तैयारी ही कर रहे हो क्या, इन सारी चीजों को, इन तीनों को अपने बीच में नहीं आने देना है। एक साल आपको अभी 2025 फोकस करके चलना है कि इन चीजों को मैं बीच में नहीं आने दूंगा। अगर घर से नहीं मिल रहा है तो दोस्तों से ले लूंगा, दोस्तों से नहीं मिल रहा है तो कहीं से भी मैनेज करूंगा, थोड़ा छोटे बहुत कहीं पे कोचिंग पढ़ा के छोटे छोटे बच्चों को कुछ कमा लूंगा, लेकिन इन तीनों चीजों को अपने पढ़ाई के बीच में नहीं आने दूंगा। क्योंकि इस पूरे पेपर में आपकी वीकनेस और स्ट्रेंथ के बीच में एक चीज खड़ी है, वो है आपका मोटिवेशन, आपका जुनून। आपने ट्वेल्थ फेल देखी ही होगी, अगर आप में जुनून है तो आप स्कूल में कितना भी पीछे रहे हो, आप चाहे स्कूल कॉलेजेस में कितने भी कम आपके नंबर रहे हों, उससे फर्क नहीं पड़ता है। आप आराम से पेपर निकाल सकते हैं, बस आपके अंदर जुनून होना चाहिए कि मुझे इतना पढ़ना है, पेपर निकालना ही है किसी भी हालत में, ठीक है। और यहाँ पे ये जो मोटिवेशन है, ये आपका जो मतलब जुनून है, वो अंदर से आना चाहिए। ये नहीं कि रोज बार बार कोई थप्पड़ मार के बता रहा है कि पढ़ लो पढ़ लो, ऐसा नहीं है। खुद से ही जब आप करेंगे, आप जब थोड़ा बहुत टाइम वेस्ट करेंगे फिर अंदर से फील होगा कि यार पढ़ा नहीं, आज मैंने और मतलब बहुत गंदा फील होगा, वो फील होना चाहिए आपको। वो है अंदर से मोटिवेशन आपको जो पुश करेगा कि नहीं करना है करना है। क्योंकि एक बार आपका नाम आ गया लिस्ट में तो बस ये मानिए कि जो लोग आपसे मतलब ढंग से बात भी नहीं कर रहे थे वो आपके चरण धोके पिएंगे। इसलिए आपको वो मोटिवेशन लेके चलना है, बाहरी मोटिवेशन से कुछ नहीं होगा, आपको भी पता है। आपको अंदर बिल्कुल आग लगा के रखनी है कि नहीं सिलेक्शन तो चाहिए किसी भी हालत में 2025 में। उसके लिए मैंने छोटी-छोटी चीजें जो भी थी कवर कर दी, चाहे वो नए बच्चे हों चाहे पुराने बच्चे, सबको अपने हिसाब से डिस्कस करना है, सब अपने हिसाब से टाइम टेबल बनाना है और उसी हिसाब से पढ़ाई करनी है। I hope आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट है कॉल मैसेज करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।